Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है refractive errors. Refractive errors का मतलब होता है रिफ्रैक्शन ठीक से ना हो पाना, किसका? आई लेंस का। इस वजह से क्या-क्या अपन को एबनॉर्मलिटीज़ आती हैं वो देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं ametropiya क्या होता है। ametropiya का मतलब होता है जहाँ पर अपन की जो लेंस की लेंस फोकस करता था किसको, रेस को, ठीक है, सन से आई रेस को या किसी भी लाइट से आई रेस को जहाँ पे फोकस करता था रेटिना के जिस पॉइंट पे, वहाँ पे फोकस नहीं कर पा रहा, तो उसको क्या बोलते हैं, ametropiya. मतलब जितनी लाइट फोकस करनी थी उतनी लाइट फोकस नहीं हो पाई, तो वह चीज़ अपन को कैसी धुंधली टाइप की दिखेगी। अब ये होता है अपन का लेंस, ठीक है, ये होता है लेंस। रिफ्रैक्टिव पावर्स क्या कहलाती है, इन लाइट रेस को थोड़ा सा मोड़ देना ताकि वो इस पॉइंट पर फोकस हो पाए, इसको क्या बोलते हैं अपन लोग, refractive power of this lens, ठीक है। अब अगर ये लेंस की पावर बदल गई हो, फोकस कहीं और हो रहा है या उतनी पर्याप्त लाइट फोकस नहीं हो रही, तो इसको क्या बोलते हैं, ametropiya. It is the deviation in the refractive power of eye from normal condition. तो रिफ्रैक्टिव पावर थी उसमें बदलाव हो गया है, वो आप उतना रिफ्रैक्शन नहीं कर पाता है, इसकी वजह से क्या होता है, रिजल्ट इन इनएडिक्वेट, मतलब पर्याप्त focus of image on retina नहीं हो पाती है, ठीक है। The defect is due to change in shape of the eye ball. ये क्यों हुआ, क्योंकि आई बॉल में चेंजेस हुए, आई बॉल में चेंजेस हुए तो इस वजह से लेंस में भी कुछ ना कुछ चेंजेस हुए होंगे। ametropiya होता है दो टाइप का। अब ये क्या एरर हो सकते हैं दो टाइप के, myopia और hypermetropia. myopia देखिए छोटा पार्ट है तो उसके बोलेंगे अपन लोग शॉर्ट साइटेडनेस, मतलब जो पास वाली चीज़ें हैं वो तो अच्छी दिखेंगी लेकिन दूर वाली चीज़ें ठीक से नहीं दिखेंगी। तो छोटा है तो उसको दूसरा नाम मैं शॉर्ट ट्रिक आपको बता दूं, इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि शॉर्ट साइटेडनेस, और ये बड़ा है ये वाला बर्ड तो उसके बाद क्या बोल देंगे अपन लोग, दूर वाला, ठीक है, मतलब कि लॉन्ग साइटेडनेस, ठीक है। तो इसको इस तरह से अपन याद कर सकते हैं उस बर्ड को देख के, ये कौन लॉन्ग होगा कौन शॉर्ट होगा। अब myopia देखते हैं, myopia क्या होता है, इसी को क्या बोलते हैं, शॉर्ट साइटेडनेस। myopia में क्या होता है, आई का वह डिफेक्ट है जिसमें क्या होता है, inability to see the distant object, मतलब इसमें पास की चीज़ें तो दिख रही हैं। अब छोटी सी आंखें हैं भाई, छोटा सा मतलब शॉर्ट साइटेडनेस मतलब छोटा है तो वो छोटी चीज़ें ही देख पाएगा, मतलब पास की चीज़ें देख पाएगा। इस तरह से देख सकते हैं ना अपन लोग कि myopia एक छोटा है कोई तो उसके बहुत कम दिख रहा है, मतलब वो पास की चीज़ें देख सकता है लेकिन दूर की चीज़ें नहीं देख सकता है। इसको क्या बोलते हैं अपन, शॉर्ट साइटेडनेस, मतलब वो दूर की चीज़ें नहीं देख पाता है इसमें। It is otherwise called short sightedness because the person can see near object. तो पास की चीज़ें तो देख पा रहा है लेकिन clearly but not distant object, लेकिन दूर की चीज़ें ठीक से नहीं देख पा रहा है। इमेट्रोपिया जो टर्म दी गई है वो दी गई है नॉर्मली। नॉर्मली अपन को क्या होता है, पास वाला पॉइंट एक 25 सेंटीमीटर मान लिया जाता है और जो सबसे दूर वाला पॉइंट होता है वो मान लिया जाता है इन्फिनिटी, इन्फिनिटी तक अपन देख सकते हैं। लेकिन myopia में अपन इन्फिनिटी नहीं मान सकते।
उसमें क्या होता है, एक तय दूरी रहती है, कितने इतने सेंटीमीटर के बाद अपन को देखना बंद हो जाएगा। तो in myopia the near vision is normal but the far vision is not infinite. तो इसमें क्या होता है, इन्फाइनाइट नहीं रहता है, इन्फाइनाइट के पहले के कुछ भी चीज़ें रहती हैं वो भी अपन को क्लियर नहीं दिखती हैं। जैसे कि मान लीजिए ये वाला था, ये अपन की आई है, ये आई हुई, ठीक है। अब क्या हो रहा है, इधर से इधर अपन देख रहे हैं तो ये वाला अपन तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट, ये वाला नियर वाला, नियर वाला पॉइंट हो गया, ये फार पॉइंट हो गया किसमें, ametropiya में। तो ये कहाँ पे है, इनफाइनाइट पे। यहाँ तक अपन देख सकते थे नॉर्मल कंडीशन में, लेकिन क्या हो रहा है myopia में अपन ये वाला पॉइंट भी नहीं देख पाएंगे, मतलब ये तक नहीं देख पा रहे थे, ये तो छोड़ो, इसके यहाँ का तो अपन को दिख रहा है लेकिन यहाँ तक भी अपन नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। जब हाँ यहाँ आपकी कोई चीज़ अपन को देखनी है तो यहीं पर रह गए हैं। तो इस तरह के चेंजेस होते हैं किसमें, myopia में। तो in extreme condition far points may be only a few centimetres away from the eye. तो इसमें क्या होता है, कुछ ही सेंटीमीटर दूर रहता है फार पॉइंट, ठीक है। कॉजेज़ क्या होते हैं myopia के, तो पहले तो क्या है, रिफ्रैक्टिव पावर लेंस का नॉर्मल है but anteroposterior diameter of eye wall abnormal long. तो एंट्रोपोस्टियर डायमीटर लॉन्ग हो गया, मतलब किस तरह से, इस तरह से हो गया, हो जाएगा लॉन्ग लेंस हो जाएगा, ठीक है। या फिर क्या हो सकता है, image brought to focus on a little front of retina, या फिर रेटिना के बहुत पहले उसने फोकस कर दिया लाइट को। तो ये देख सकते हो myopia में, myopia में क्या किया, यहाँ पे फोकस करना था, ये थी रेटिना, लेकिन फोकस उसने जस्ट पहले कर दिए तो धुंधला दिखना स्टार्ट हो जाएगा, यही कारण है ना। Therefore the image is brought to focus on little in front of retina. Light rays after coming to a focus disperse again so the blurred image is form upon retina. तो इस वजह से क्या होती है, ब्लर इमेज बनने लगती है, ठीक है, ब्लर टाइप का दिखने लगेगा। अब करना क्या है अपन को, इसको ठीक कैसे कर सकते हैं, तो इसको ठीक इस तरह का लेंस यूज करो कि ताकि वो क्या करे, उसी जगह फोकस करे। दो तरह के लेंस अपन ने पढ़े थे, वाई कॉनकेव, ये वाई कॉनकेव है और ये क्या, ये वाला लेंस पढ़ा था, bi concave and bi convex, ठीक है, ये कॉन्वेक्स लेंस हो गया। ये वाला जो लेंस है ये किस तरह का रिफ्रैक्शन करता है, ये लाइट्स को फैलाता है, क्या करता है, फैलाता है। जबकि ये वाला लेंस क्या करता है, लाइट को एक किसी पॉइंट पर फोकस करवाता है, ठीक है। तो ये दोनों में कुछ ना कुछ अंतर, ये फैला रहा है, ये फोकस करवा रहा है। अब यहाँ पे जो चेंज हुआ है myopia में, क्या हुआ है, पास में ही फोकस हो गया, तो अपन को थोड़े इतने दूर तक ले जाना पड़ेगा, तो इतने दूर ले जाने के लिए अपन क्या फैलाना पड़ेंगी लाइट्स। तो यहाँ पे अपन क्या लगा सकते हैं, एक बाइकॉनकेव लेंस का यूज कर सकते हैं। तो ये पूरी कहाँ पे फोकस हो जाएंगी, रेटिना पे, ठीक है। तो पता चल गया कि शॉर्ट साइटेडनेस में किस तरह का लेंस यूज किया जाता है, बाइकॉनकेव लेंस यूज किया जाता है, ठीक है। Correction of myopia. In myopic eye, in order to form a clear image on the retina, the light rays entering on the eyes must be divergent and not parallel. तो उनको फैलाना पड़ेगा और पैरेलल ना रहे बल्कि उसी पॉइंट पर फोकस हो जाए। Thus the myopic eye is corrected by using biconcave lens, ठीक है। Light rays are diverged by concave lens before entering the eyes. तो आई के पहले एंटर होने से पहले उसको डाइवर्स कर दिया जाता है, जिससे वो उस पॉइंट पर फोकस हो पाती हैं।
देखते हैं hypermetropia या लॉन्ग साइटेडनेस, बड़ा बड़ा शब्द है ना, इसलिए लॉन्ग साइटेडनेस। hypermetropia में क्या होता है, इस तरह का है कि अपन क्या दूर की चीज़ें तो ठीक से देख रहे हैं लेकिन पास की चीज़ें ठीक से नहीं देख, मतलब बहुत ज़्यादा दिख रहा है लेकिन पास की चीज़ें देखनी थी वो दिख नहीं रही हैं। हाइपर मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब दूर तक की तो देख पा रहे हैं लेकिन पास की नहीं देख पा रहे हैं। तो inability to see near object. It is otherwise known as long sightedness because the person can see the distant object clearly but not the near object. तो पास की चीज़ नहीं देख पा रहा ठीक से, ठीक है। कॉजेज़ क्या हो सकते हैं, hypermetropia is due to anteroposterior diameter of eye ball. तो इसमें क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है, मतलब इस तरह से चेंजेस आ गए होंगे कुछ लेंस में। उस वाले में क्या हुआ था, मेट्रोपिया में एंट्रोपोस्टीरियर डायमीटर बढ़ गया था, जबकि इसमें क्या हुआ है, कम हुआ है। अब कम हुआ है तो ये क्या करेगा, फैला देगा। इसकी जो नेचर है वो किस तरह का हो गया है, शायद फैलाने वाले, मतलब बाइकॉनकेव टाइप का हो गया है। तो ये करेगा क्या, जो हाइपर, जो नॉर्मल आई में क्या पे यहाँ बन रहा था, तो hypermetropia में वो क्रॉस कर जाएगा रेटिना को और बहुत दूर बनना पड़ेगा। तो अब अपन को इस तरह का लेंस यूज करना पड़ेगा, तो वो कन्वर्स करके और रेटिना पर ला पाए, तो फिर अपन किसका यूज कर लेंगे, बाई कॉन्वेक्स लेंस का यूज कर लेंगे, ठीक है। तो hypermetropia, so even if the refractive index of lens is normal but the light rays are not converge enough to form clear image on the retina. तो ये क्या करती हैं, ठीक से इमेज नहीं बन पा रही है। The light rays are brought to focus behind retina, तो रेटिना के पीछे बनने लगी हैं, इसकी वजह से क्या होता है, ब्लड इमेज। तो hypermetropia में रेटिना के पीछे बन रही हैं, जबकि myopia में रेटिना के आगे बन रही हैं, ठीक है। करेक्शन ऑफ hypermetropia, तो hypermetropia का करेक्शन किस तरह से किया जाता है, hypermetropia is corrected by using biconvex lens. Light rays are converge by biconvex lens before entering the eye. तो आई में एंटर होने से पहले ही वो क्या कर देता है, कन्वर्ज कर देता है, ठीक है। तो देखिए आई में एंटर होने से पहले ही उसने क्या कर दी, कन्वर्ज कर दी, और यहाँ पे आई में एंटर होने से पहले ही डाइवर्ज भी कर दी थी। तो इस तरह के चेंजेस होते हैं किसमें, रिफ्रैक्टिव एरर्स में। Thank you guys, please like and subscribe the channel.